इस तरह Uttarakhand में मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर रखा है। मौसम विभाग की माने तो पहाड़ी और मैदानी क्षेत्रों में तेज बारिश होने के साथ कई आकाशीय बिजली गिरने की संभावना भी जताई जा रही है। आपको बता दें, मौसम विभाग कई दिन से पहले से ही अलर्ट विभिन्न जिलों में जारी कर चुका है, जिसको देखते हुए प्रशासन की तरफ से भी तैयारियाँ पूरी हो चुकी हैं। इस बीच ज्यादा जानकारी के साथ हमारे सहयोगी भानु प्रकाश नेगी जुड़ गए, उनका रुख करेंगे। भानु, लगातार पिछले कई दिनों से मौसम विभाग हर दिन के साथ चेतावनी जारी कर रहा है। आज फिर एक बार ये कहा गया कि शाम होते होते एक बार फिर तेज बारिश होगी, मौसम करवट बदलेगा।
जी, आपको बता दूँ कि जो Uttarakhand में जो है तमाम जो ज़िले हैं उन जिलों में जो है रेड अलर्ट जारी है, भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है और तमाम जो Uttarakhand के ज़िले हैं उनमें जो है कई जगह भूस्खलन की खबर है, कहीं आकाशीय बिजली गिरने की खबर है। तो इस तरह से जो है अगर देखा जाए तो काफ़ी जो है नुकसान भी जो है Uttarakhand में चारों ओर देखने को मिल रहा है। इस तरह से शासन प्रशासन जो है काफ़ी चुस्त दुरुस्त दिख रहा है और तमाम जो N D R F, S D R F की जो टीमें हैं वो जो है रेस्क्यू में लगी हुई हैं और शाम तक भी जो है आज भारी बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। जी,
इसके साथ ही बड़ी बात यह है कि कुछ जिलों को खासतौर पर सूचित किया गया है। उन जिलों में कौन-कौन सी जगह अभी बहुत प्रमुख नजर आ रही है जहां पर संभावनाएं बहुत विकट नजर आ रही हैं अगर मौसम बिगड़ता है तो?
मौसम अगर बिगड़ता है तो ये जो सबसे पहले जो है गंगोत्री वाला क्षेत्र है और कुमाऊं के कई क्षेत्र हैं जिनमें भारी बारिश के कारण जो है बड़ा नुकसान हुआ है और अभी भी जो है मौसम विभाग ने वहाँ पे रेड अलर्ट किया हुआ है। तमाम जो पिथौरागढ़ जिला है, चंपावत है, अल्मोड़ा है और तमाम जो इधर गढ़वाल के ज़िले हैं, चमोली से लेकर के टिहरी, उत्तरकाशी से लेकर के तमाम जो हमारे ज़िले हैं उन ज़िलों में है काफ़ी जो है नुकसान होने की संभावना है। अगर भारी बारिश होती है तो उनमें जो है नुकसान होने की काफ़ी संभावना जताई जा रही है और शासन प्रशासन भी इसके साथ ही जो है चुस्त दुरुस्त दिख रहा है और अपनी जो है जो टीमें हैं उनको लगा के रखे हुए हैं और किसी ये जो संभावना है, जो दुर्घटना की संभावनाएं हैं उन संभावनाओं को जो है कम किया जाए किसी भी तरह से जो है किसी को।
भानु, इसी के साथ क्या अभी तक इस बात को लेकर जानकारियां लग पाई हैं कि कितने दिन तक और मौसम बिगड़ने की आशंका है और कितने जिले इससे प्रभावित होंगे, कब तक ये मौसम की मार लोगों को झेलनी होगी?
देखिए, मैं आपको बता दूँ कि अगर बात उत्तराखंड की करी जाए तो यहाँ पर जो है हर, हर वक्त जो है जो दुर्घटनाएँ होने की संभावनाएँ रहती हैं बारिश के बाद। तो इन जिलों में जो है सबसे पहले जो कुमाऊं के ज़िले हैं उन ज़िलों में जो है काफ़ी नुकसान भी पिछले दिनों हुआ है और आगे भी जो है एक दो दिन अभी मौसम विभाग ने रेड अलर्ट जारी किया हुआ है। कई स्थानों पर जो है ऑरेंज अलर्ट भी है और भारी से भारी बारिश संभावना बारिश की संभावनाएँ भी जताई गई हैं।
अच्छा भानु, जिस जिस जगह आप इस वक्त खड़े हैं वो सीधे तौर पर स्पष्ट देखा जा सकता है कितनी बुरी स्थिति उस जगह की नजर आ रही है।
तो इस
पीछे से वाहन भी गुजर रहे हैं, आपके ठीक पीछे से गाड़ियां वहां से निकल रही हैं, स्कूटी वहां से निकल रही है। ऐसे में स्थिति दुर्घटना की भी बन सकती है इस मौसम में, उस पर थोड़े से प्रकाश डालिए।
जी, निश्चित तौर पर इस वक्त हम जो है मसूरी जो देहरादून का मुख्य मार्ग है वहाँ पर आए हुए हैं और यहाँ पर जो है एक रोड का जो बड़ा हिस्सा है वो बह करके जो है नीचे चले गया, टूट करके चले गया है। यहाँ पर जो भारी वाहन है उन वाहनों को जो है जो इजाज़त अभी नहीं है जाने की। तो अभी ये दस तारीख की ये घटना है और चार दिन लगभग आज हो गए हैं। यहाँ पर जो है जो भारी वाहन है उनको जो है नहीं आने दिया जा रहा है। तो इस तरह की जो बहुत सारी जो सड़कें हैं उत्तराखंड में लगभग डेढ़ सौ सड़कें जो है बंद चल रही हैं और लोगों को भारी परेशानियों का सामना इस वक्त करना पड़ रहा है। आप हमारे पीछे साफ तौर पर देख सकते हैं कि कितना जो है यहाँ पर जो है सड़क का एक बड़ा हिस्सा जो है टूट करके चले गया है, जिसको जो है बनने में लगभग पूरा एक महीने का समय भी लग सकता है।
अच्छा, आप बता रहे हैं तकरीबन डेढ़ सौ ऐसे रास्ते हैं जिनको बंद किया गया है, लेकिन अभी भी लोगों को मजबूरन कुछ सड़कों का इस्तेमाल करना पड़ रहा है क्योंकि कहीं ना कहीं वो एकमात्र रास्ते बचे होंगे जिसकी तरफ से जाना होगा, और ऐसा ही एक रास्ता ये भी जहां आप इस वक्त मौजूद हैं।
जी जी, इस वक्त जो हम यहाँ पर मौजूद हैं ये मसूरी देहरादून का मुख्य मार्ग है और यहाँ पर वाहनों की आवाजाही बहुत ज़्यादा रहती है। टिहरी जौनपुर साइड से, उत्तरकाशी से, चिन्यालीसौड़ से और ये धनौल्टी से तमाम जो वाहन आते हैं वो यहीं से ही गुजरते हैं। लोगों को इस तरह से जो यहाँ पर वाहन आते हैं वो दूसरा रूट काफ़ी लंबा पड़ता है और उसमें जो है काफ़ी परेशानियाँ होती हैं। तो देखा जाए तो इस रूट को जल्दी खुल अभी खुलने में समय लगेगा।
अच्छा भानु, अगर मिसाल के तौर पर इस वक्त यहाँ पर मूसलाधार बारिश अचानक से हो जाए तो इस जगह की, इस इलाके की, इस सड़क की क्या परिस्थिति होगी?
तो इस देखिए, अगर मूसलाधार बारिश शाम तक अगर हो जाती है तो यहाँ पर सड़क और भी टूटने की संभावना है। तो तब जो है ये छोटे वाहन जो अभी यहाँ से गुजर रहे हैं उन वाहनों को भी जो है आवाजाही बंद हो जाएगी।
जी।
तो इस उससे जो है लोगों की परेशानियाँ और बढ़ सकती हैं, जिससे वह बहुत दिक्कत और परेशानियों का सामना लोगों को करना पड़ सकता है। तो इस तरह से देखा जाए यहाँ पर शासन की शासन प्रशासन भी दिख रहा है कि जो लोगों को यहाँ पे गाइड कर रहा है कि इस तरह से नहीं जाना है, इस तरह से रोक रहा है। तो रोक रोक के भी गाड़ियाँ चल रही हैं। तमाम जो प्रशासन की तैयारियां वो दिख रही हैं, लेकिन मौसम के साथ मौसम कब बदल जाए, कहाँ जो है कितना जो है।
चलिए, चिंता का विषय ये भी है कि जो तस्वीरें आप हम तक पहुंचा रहे हैं यहाँ पर आ, लोग रहते भी हैं, यहाँ से इन, इस।